बॉलिबूड एक्टर वरुन धवन के ड्राइबर मनुष साहू की हार्ट अटेक से मौत हो गई है वरुन धवन मंगलवार को बांदरा के महभूब श्टूडियो में एक ब्रैंड की शूटिंग कर रहे थे जहाँ उनके ड्राइबर मनुष साहू को दिल का दवरा पढ़ा जिसके बाद एक्टर और उनकी टीम उन्हें लिलावती अस्पताल लेकर गई जहाँ उन्हें मिर्त घोसित कर दिया गया वरुन धवन अपने ड्राइवर मनुज साहू की मौत के बाद लिलावती अस्पताल में रुके और अपनी टीम से बात करते न ज़राए काफी समय तक रुकने के बाद वह अस्पताल से निकल गए रिपोर्ट के अनुसार मनुज साहू लगभग 15 सालों से वरुन धवन के साथ थे उनके डेबू से पहले वो उनके पिता डेविड धवन के साथ हुआ करते थे लिलावती होस्पिटल के डक्टर अजे पांडे ने मनुज साहू के मौत की पुष्टी की वही डेविड धवन ने भी बेटे वरुन धवन से बात की और उन्हें सांतो ना दी रिपोर्ट की माने तो वरुन धवन और उनके परिवार ने मनुज साहू के परिवार की देख भाल करने का फैसला लिया है वहीं वर्परन की बात करें तो वरुन धवन और फिल्म भेडिया और फिल्म जुग जुग जीओं में काम करते दिखाई देंगे वरुन धवन आकरी बार फिल्म कूली नंबर वन में सारा अली खान के साथ नजर आये थे इस फिल्म को उनके पिता डेविड धवन ने ही डायरेक्ट किया था बॉलिबुड और एंटरेटेन्मेंट ये खबर को लेके रिए एबीबी एंटरेटेन्मेंट